नमस्कार, biz tak के इस वीडियो में आपका स्वागत है। इस वीडियो में विश्लेषण करेंगे RBI की क्रेडिट पॉलिसी पॉलिसी की, जो अभी कुछ ही देर पहले हमारे सामने आई है। और इस विश्लेषण के लिए, इस पॉलिसी को समझने के लिए, समझाने के लिए हमारे साथ हैं India टुडे हिंदी मैगजीन के संपादक अंशुमान तिवारी सर। सर, सबसे पहला सवाल की रेट्स को लेकर, क्योंकि सबकी नजरें रहती हैं की रेट्स पर कि RBI की पॉलिसी में की रेट्स का क्या हुआ। की रेट्स को में कोई बदलाव नहीं किया गया। लगातार छठी बार ऐसा है कि जब RBI ने की रेट्स को, repo rate को चार प्रतिशत के स्तर पर ही रखा है। क्या ग्रोथ का कंसर्न ज्यादा बड़ा कंसर्न है इन्फ्लेशन के सामने, क्योंकि इन्हीं दो पर की रेट्स तय किए जाते हैं?
शुभम, इस बात की अपेक्षा भी नहीं थी किसी को कि रिजर्व बैंक ब्याज दरों में कोई कमी करेगा, बढ़ोतरी की तो संभावना करना के बराबर है, है थी ही। आ, कमी करेगा क्योंकि मॉनेटरी साइड से या बाजार में ब्याज दरें सस्ता करके इकोनॉमी को बूस्ट देने की या ताकत देने की सारी कोशिशें हो चुकी हैं अधिकतम स्तर तक। पिछले पाँच छः महीनों में खासतौर पर कोविड के की पहली लहर के बाद, रिजर्व बैंक के पैकेज के बाद रिजर्व बैंक की पूरी कोशिश इस बात की तरफ रहती है कि ब्याज दरें कम रख के सरकार के कर्ज कार्यक्रम को मदद दी जाती रहे, यानी सरकारों को बाजार से पर्याप्त पैसा मिलता रहे ताकि उनके खर्च होते रहे। बाकी जो कोशिशें हैं वो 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 फ्रिंज पर हैं, छोटी मोटी कोशिशें लिक्विडिटी बढ़ाने की। तो अगर हमें कहें कि ग्रोथ का कंसर्न था तो ब्याज दरें कम होनी चाहिए थी, तो ग्रोथ का कंसर्न तो नहीं दिखता है किसी भी तरह से। ग्रोथ को लेकर एक गहरी अनिश्चितता दिखती है जिसपे हम आगे बात करेंगे। तो अब एक संकेत जो रिजर्व बैंक ने इस पॉलिसी में दिया कि सब इन्फ्लेशन को लेकर थोड़ी अनिश्चितता है। डब्ल्यूपीआई ग्यारह परसेंट के आसपास है, सीपीआई RBI के कंफर्ट लेवल पांच परसेंट के आसपास है, जिसने थोड़ा सा थोड़ा सा स्पेस दिया है, है जिसके में मॉनेटरी मैनेजमेंट किया जा सकता है, लेकिन ट्रेजेक्टरी को लेकर स्थितियां बहुत स्पष्ट नहीं है। तो एक तरह से अगर आप इंटरेस्ट रेट के माध्यम की तरफ से देखें, repo rate और बाकी, तो ये पूरी तरह बिनाइन पॉलिसी है, इसका कोई फर्क नहीं जिंदगी पर पड़ने वाला है, ना बैंकरों की, ना हमारी आपकी जिंदगी पर, ना रिटेल रिटेल बारोअर्स की, ना कंपनियों की। वस्तुतः इसकी तरफ निगाह भी नहीं थी। ये कि सबको पता था कि रिजर्व बैंक की इस पॉलिसी में ब्याज दरों में कोई कमी होने वाली नहीं है। उसकी दूसरी एक और बड़ी वजह है कि ब्याज दरों में कमी के बाद भी बैंक कर्ज नहीं दे पा रहे हैं। अभी RBI के एनुअल रिपोर्ट से जो आंकड़ा आया उस हिसाब से पब्लिक सेक्टर बैंक्स का का जो कर्ज है वो दस साल के लोएस्ट लेवल के ऊपर है। यानी ब्याज दरें जब बिल्कुल तलहटी में लगी हुई हैं, जमीन पर लगी हुई लगी हुई हैं, repo rate चार परसेंट की अनएक्सपेक्टेड है, India में कभी इतनी कम repo rate नहीं थी। डिपॉजिटर्स ने बहुत पैसा गंवाया है अपनी बचत पर, कर्ज सस्ता कराने की की कुर्बानी उन्होंने दी है दी है। उसके बाद भी उसके बाद भी बैंकों से कोई कर्ज लेने वाले नहीं आ रहे हैं।
उन्होंने दिए, बिल्कुल
तो मॉनेटरी साइड से इकोनॉमी को स्टिमुलस देना, मदद देना, विटामिन देना, स्टेरॉइड देने का काम लगभग खत्म हो चुका है। रिजर्व बैंक इंटरेस्ट रेट साइड से थक कर बैठ गया है है है।
थक कर बैठ गए, बिल्कुल
विकल्पहीन हाँ विकल्पहीनता की स्थिति में है ऑप्शन लेस है ये इसका पहला हिस्सा है जिस जो जो दिखाता है।
दिखाता है। आ, बिल्कुल आपने आ, सही बताया सर, छह बार से इसीलिए हम ब्याज दरों में कोई बढ़ोतरी या कमी भी नहीं देख रहे हैं और क्रेडिट अगर ऑफटेक देखिए तो उसमें भी कोई बहुत बड़ा अंतर दिख नहीं रहा है। दूसरा हिस्सा जो आपने कहा सर कि बहुत ज्यादा अनिश्चितता है आर्थिक विकास दर को लेकर, जीडीपी ग्रोथ के नंबर को लेकर, और हमने देखा कि दुनिया की, देश की तमाम रेटिंग एजेंसियों ने, बहुत सारे ब्रोकरेज हाउस ने जो अनुमान थे इस साल के उनको घटा दिया है। बीते साल का जो नंबर आया सर, उसने कहीं उम्मीद जगाई थी, कहीं दिखा था कि हाँ शायद चौथे क्वार्टर में चीजें रिकवरी लेनी शुरू की है, लेकिन जब तक दूसरी लहर आ धमकी। क्या सर आपको लगता है RBI के नंबर के बाद, तमाम रेटिंग एजेंसियों के नंबर के बाद, ब्रोकिंग हाउस के नंबर के बाद कितना आ, आ, सही नंबर है, क्या इस पे भी हम टिक पाएंगे, क्योंकि अभी तीसरी लहर का खतरा सामने खड़ा है, और क्या असर पड़ेगा हमारी जेब पर, जिंदगी पर, अगर जीडीपी ग्रोथ और कम होती है या इतने पर ही रहती है तब?
शुभम, ये महत्वपूर्ण मुद्दा था RBI की मॉनेटरी पॉलिसी का, जिस पर सबकी निगाहें निगाहें थी। और हर व्यक्ति रिजर्व बैंक से ये समझना चाहता था या उसका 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 स्टांस जानना चाहता था कि भारत की आर्थिक विकास दर को लेकर इस साल, पिछला साल तो डूबा, माइनस साढ़े सात परसेंट की की का कंट्रैक्शन हुआ, दस साढ़े दस लाख करोड़ रुपए का लॉस हुआ। इस साल को लेकर देश के केंद्रीय बैंक की सोच क्या है? और यहाँ पूरी की पूरी चर्चा और जो RBI governor का बयान है वो ये बताता है कि नॉर्थ ब्लॉक और बैंक स्ट्रीट दोनों फिलहाल भारत की आर्थिक विकास दर को लेकर बुरी तरह अनिश्चितता और कंफ्यूजन में।
अनिश्चित है, बिल्कुल
दोनों को ये नहीं पता है कि आने वाले अगली तिमाही में क्या होने वाला। और ये बहुत ही अनएक्सपेक्टेड, बहुत अप्रत्याशित परिस्थिति है जब देश के नीति निर्माताओं को अर्थव्यवस्था के की ट्रेजेक्टरी के बारे में क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी पता नहीं है। ये महामारी ने इस तरीके की अनिश्चितता दी।
नहीं है,
अब जैसे आप केवल RBI को देखें, हम बाकी एजेंसियों के नंबर पे बाद में, RBI ने अप्रैल में कहा भारत की विकास दर में रिकवरी साढ़े दस परसेंट की होगी होगी। उसके बाद जब जून में सीएसओ का नंबर आया कि पिछले साल माइनस सेवन थ्री परसेंट है, तो RBI ने कितना तेज कट किया किया और उसे घटा, उसे उसे आज घटा, उसे आ, उसमें कटौती कर दी, यानी दस फीसदी से नीचे नीचे आ गई।
कट किया, बिल्कुल
इसके बाद भी और कमी होगी, इसकी संभावना दिखाई दे रही है, क्योंकि जैसा आपने तीसरी लहर का जिक्र किया, अभी दूसरी लहर का असर इकोनॉमी पर एसेस किया जाना है। हाई फ्रिक्वेंसी इंडिकेटर्स जिनके बेस पर हम बात करते हैं, चाहे वो सर्विसेज का या मैन्युफैक्चरिंग का पीएमआई हो, चाहे वो कोर सेक्टर का नंबर हो, ये सारे नंबर हमें बता बता रहे हैं कि इकोनॉमी में जो भी रिकवरी आने की संभावना थी वो गिरी है, आ, कमजोर हुई है। क्वार्टर के आधार पर भी RBI ने काफी कटौती की है तिमाही के लिए के लिए जो उसका अनुमान है।
तो ग्रोथ को लेकर जो अनिश्चितता बनी हुई है उसने रिजर्व बैंक को एक गहरी असमंजस में फंसा दिया है। एक सीमा से अधिक बाजार में पैसा छोड़ने से महँगाई को आग लगती है, लगी हुई है, है, है व्यवहारिक रूप से हर चीज की कीमतें बढ़ी हुई हैं, तो अगर मॉनेटरी पॉलिसी को एक लिमिट से ज्यादा ईज किया जाएगा तो बाजार में महँगाई बढ़ने का खतरा है। मॉनेटरी पॉलिसी ईज करने से इकोनॉमी में तो ग्रोथ नहीं आ रही।
नहीं आ रही, बिल्कुल
छह बार की कटौती के बाद ना तो कर्ज लेने वाले लोग आ रहे हैं, ना इकोनॉमी में डिमांड दिख रही है, ना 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 कंजम्पशन दिख रहा है, ना कैपिटल इन्वेस्टमेंट दिख रहा है, ना कंपनियाँ आगे लेकर आ रही। तो ऐसी परिस्थिति में में ये दिखता है कि भारत की आर्थिक विकास दर में इस साल और ज्यादा गिरावट हो सकती है। और अगर हम RBI के इस आकलन को पिछले साल की के सीएसओ के आकलन के पैरेलल रखें तो हम लगभग शून्य के आसपास होंगे होंगे होंगे।
शून्य के आसपास होंगे।
इस साल के इस साल के अंत में हम भारत की की विकास दर अगर पिछले साल का घाटा भर लें तो हम पॉजिटिव एक परसेंट की पॉजिटिव ग्रोथ रेट में में होंगे अभी की परिस्थिति में। आगे दो तीन महीनों बाद या दूसरे तीसरे क्वार्टर में क्या स्थिति होती है कहना भी मुश्किल है।
RBI की क्रेडिट पॉलिसी के बाद आप ये भले समझते हो कि इसका बहुत सरोकार आपके जेब से, जिंदगी से नहीं है, लेकिन अब जो एक आंकड़ा आने वाला है उसका सीधा सीधा सरोकार आपकी जेब से होगा, आपकी बचत से होगा, आपकी आपकी कमाई से होगा। उस पर भी हम बात करते हैं क्योंकि उसके तार भी कहीं ना कहीं इसी क्रेडिट पॉलिसी से जुड़े हैं। सर, छोटी बचत योजनाओं पर पिछली बार तो जब आया था तो ये कहा गया कि नहीं, उसको देख नहीं पाए और वो चला गया और चुनाव का दौर था और उसको वापस ले लिया गया। लेकिन क्या वो जो छोटी बचत योजनाओं में तीखी कटौती थी वो क्या फिर आ सकती है? क्योंकि अब तो चीजें और ज्यादा खराब हैं। बोरोइंग प्लान हमने देखा सरकार का बोला है RBI ने Q2 में हम लोग करीब करीब एक दशमलव दो जीरो लाख करोड़ की खरीदारी करने वाले हैं। तो क्या छोटी बचत योजना है, पीपीएफ, सुकन्या समृद्धि योजना, डाक खाने की बचत योजनाएँ, इन पर आपको लगता है कि ब्याज दरें जो पिछली बार घटी थी वो कहीं ना कहीं संकेत दे गई थी?
अब सरकार अगर ना करे तो अच्छा है, अच्छा है। मुझे मान आ, मेरा मानना यह है कि मैंने हमने इससे पहले इस चर्चा में कहा कि ये जो सारी कवायद, ये जो सारी कोशिश जिस एक काम के लिए की जा रही है, भारत के स्टिमुलस का मतलब क्या है? भारत के स्टिमुलस का मतलब है लोगों को बैंक से और ज्यादा कर्ज लेने के लिए प्रेरित करना। यहाँ पश्चिम के देशों की तरह सरकारें आपके खाते में पैसा तो नहीं भेजती, आपकी पेचेक तो प्रोटेक्ट नहीं करती, आपको अनएम्प्लॉयमेंट बेनिफिट तो नहीं देती, आपको फ्री चिकित्सा सुविधाएँ नहीं देती।
नहीं दे,
यहाँ तो वो आपसे ये कहती है कि तो आप अगर डूब रहे हो तो पिछला कर्ज की वसूली हम थोड़े समय के लिए रोक देते हैं, आप नया कर्ज ले लो जाके। तो लोगों की बचत को कुर्बान करने का जो पूरा समग्र उपक्रम था या उनकी बचत पर रिटर्न घटाने का जो पूरा उपक्रम था शुभम, वो सिर्फ इस मकसद से ही तो था कि अगर बैंकों की बचत की लागत कम होगी, उनकी कैपिटल की लागत कम होगी, उनके रिसोर्सेज के फंड्स की लागत कम होगी, तो वो उस लागत में कमी के कमी को कमी को नए कर्जदारों को ट्रांसफर कर पाएँगे।
नया कर्ज उठेगा।
और इसलिए बैंकों ने एक तरफ सरकार के इशारे पर कर्ज पर ब्याज दर घटाई, दूसरी तरफ बचत जमा पर बचत दर घटा घटा दी। तो बैंक तो आ, में तो अब नुकसान है, छह परसेंट सात परसेंट की आ, की इन्फ्लेशन की तुलना में माइनस और निगेटिव स्थिति है। जो दो चार छोटे मोटे हिस्से बचते हैं वो है लघु बचत स्कीमें, छोटी बचत स्कीमें स्कीमें। उन पर सरकार ब्याज दर घटाने की तरफ बढ़ी थी, फिर उसके बाद उसका राजनीतिक नुकसान उसको समझ में आया, उसे वापस ले लिया। अब दुविधा यह है कि अगर आप उसे घटा भी दोगे और उसके कर, उसको घटाने के बाद अगर कर्ज सस्ता भी हो जा रहा है तो कर्ज लेने कौन आ रहा है?
लेने कौन आ रहा है, बिल्कुल।
सारी चीज़ इस बात पर निर्भर करती है, हम जहाँ खड़े हैं वहाँ RBI की रिपोर्ट को देखें, RBI की पिछली रिपोर्ट को देखें और इसमें इन सारे आंकड़ों के भीतर जाकर एक दूसरा आंकड़ा RBI का देखना चाहिए जो कंज्यूमर कॉन्फिडेंस सर्वे का आंकड़ा है, वो सबसे महत्वपूर्ण आंकड़ा होता। लोगों का विश्वास तो पहले बनना पड़ेगा ना, लोगों में में जो अनिश्चितता है, जो भव, जो भविष्य के प्रति भरोसे की कमी है, वो वो सबसे बड़ी चुनौती है और जिसके कारण नया निवेश या नया, या नया कर्ज लेने के लिए लोग आगे नहीं आ रहे हैं।
नहीं आ रहे हैं, बिल्कुल।
ये पॉलिसी हमें ये बताती है कि भारत की अर्थव्यवस्था से जुड़े हुए दोनों केंद्र, वित्त मंत्रालय और RBI अपने सारे उपकरणों को का इस्तेमाल करके लगभग थक चुके हैं। जितने इंस्ट्रूमेंट उनके पास हो सकते थे उन सब का उन्होंने इस्तेमाल कर लिया है।
बिल्कुल।
चीजें सुधर नहीं रही हैं, क्योंकि यहाँ एक चीज समझना फिर जरूरी है BizTak के दर्शकों के लिए कि इनके चलाने से चीजें सुधरेंगी नहीं, क्योंकि भारतीय अर्थव्यवस्था में 60% ग्रोथ या, या डिमांड हमारी आपकी खपत से आती है और इन सारी चीजों से हमारे आपकी जिंदगी में कोई बदलाव नहीं होता, क्योंकि हमारे हाथ में ना तो हमारी, हमारे, हमारी बचत बेहतर होती है, ना हमारी खपत बेहतर होती है।
बिल्कुल।
ये जरूरी है।
ज़रूर, यानी कि आप भरोसा लाइए, बाकी उस भरोसे के बाद बाजार में मांग हम लाएँगे, ये मोटे मोटा सर की बात का कहने का मतलब है। सर इस सेगमेंट का आखिरी सवाल, लेकिन अहम सवाल इस डोरी का जो दूसरा सिरा है, कर्ज सस्ता इसलिए किया जाता है कि हम और आप खरीदें, हम और आप तो नहीं खरीद रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ कि कंपनियाँ खरीदें, नए इन्वेस्टमेंट करें, नए निवेश लाएँ, नई कैपेसिटी एक्सपेंशन करें। बट सर यहाँ उल्टा हो रहा है, देश की दिग्गज कंपनियाँ खुद को डेट फ्री करने की होड़ में लग गई हैं। हम देख रहे हैं कि बड़ी कंपनियाँ अपने कर्ज लगातार घटा रही हैं, एडवांस पेमेंट कर रही हैं। क्या लगता है आपको ये तो फिर एक सर ऐसी गुत्थी कैसे सुलझेगी जब कंपनियाँ नए कर्ज लेकर नई कैपेसिटी बिल्ड करने की स्थिति में नहीं हो, पुराने कर्ज भी डेट फ्री हो जा रही हैं, तो ऐसे में तो बैंक पे और डबल मार हो जाएगी।
ये लंबी बहस का विषय है और ये ये भारतीय बैंकिंग इंडस्ट्री की बुनियाद की नई समस्या है जो रिसेशन के बाद या इस महामारी के बाद आएगी कि भारत में कितने लोग कर्ज लेने में इच्छुक होंगे और डिमांड की क्या स्थिति होगी। लेकिन RBI, हम इस पर चर्चा करने से पहले ये बता दें कि RBI ने कुछ और छोटे मोटे मेजर्स लिए हैं, कुछ सेक्टर्स के लिए स्पेशल लिक्विडिटी प्रोवाइड करने की विंडो खोली जिसमें एविएशन को शामिल किया गया है।
बिल्कुल।
बैंक ट्रैवल और एविएशन सेक्टर को को कर्ज दे सकते हैं। सिडबी को स्पेशल लिक्विडिटी बढ़ाई गई है करीब 16,000 करोड़ रुपए की, जिससे वो एमएसएमई को कर्ज दे देगा। ये आ, मतलब ये आप पिछले साल से इस तरीके की घोषणाएँ हमेशा आते हुए हाँ, तो मतलब RBI ने अपनी तरफ से बताने की कोशिश की कि साहब हमारे पास पूंजी है, पैसा है, नहीं होगा हम छाप लेंगे, आप ले जाओ, बांटो जाके, लोग लेना चाहते हैं लेकिन लेना नहीं चाहते।
लिक्विडिटी दी जा रही है और भी दी गई है बस।
अब चुनौती है कि देखिए बड़े कॉर्पोरेट्स जो हैं वो अपनी अपनी डेट की लायबिलिटी कम करके अपने अपने ओवरहेड्स, अपने खर्च कम करने की कोशिश कर रहे हैं। इसकी दो बड़ी वजह हैं। शेयर बाजार में जब आपको आईपीओ पे 100%, 50%, 70%, 80% का सब्सक्रिप्शन मिल जाता है, जो फ्री कैपिटल है, जिसमें कोई ब्याज दर नहीं देना देना है, आपको अंतर्राष्ट्रीय बाजार में आधा परसेंट पर, एक परसेंट पर, माइनस टू फाइव परसेंट के ऊपर अगर बारोइंग मिल जाती है, अगर आप बाहर से ले, ले आते हैं, तो आप भारत में छह परसेंट सात परसेंट का कर्ज क्यों उठाएँगे? चार तो repo rate है, छह परसेंट सात परसेंट से कम पे तो बहुत अच्छी साख वाली कंपनियों को भी पैसा नहीं मिलता है, और जिनकी साख खराब है औसत उनको तो दस परसेंट ग्यारह परसेंट पर मिलता है।
बिल्कुल।
तो आप क्यों वो कर्ज लेना चाहेंगे? पहली चीज ये। दूसरी चीज ये कि हमें ये सरकारें ये बुनियादी चीज समझती हैं, पर वो पता नहीं लोगों को लोगों को बार बार उन उस, इस भ्रम में रखना चाहती हैं। आप कर्ज तब ले सकते हैं जब आप उस कर्ज को चुकाने के लायक कारोबार कर सकें भविष्य में,
कर सकें, बिल्कुल।
इसका बुनियादी सिद्धांत शुभम ये कि मान लीजिए अगर मैं कर्ज ले रहा हूं और मुझे हर महीने हर साल उस पर दस परसेंट या बारह परसेंट ब्याज पे करना है, तो मेरे बिजनेस में बीस परसेंट का रिटर्न होना चाहिए ना।
बिल्कुल बिल्कुल।
जब हमारा बीस परसेंट का रिटर्न नहीं होगा, हम उसके ओवरहेड्स बारह परसेंट का कर्ज चुका पाएंगे, तो हम लोगों को तनख्वाह दे पाएंगे, तो हम बिजली का बिल भर पाएंगे, तो हम दुकान का किराया दे पाएंगे, उसके बाद हम कुछ परसेंट का प्रॉफिट शो कर पाएंगे, तब हम बारह परसेंट का कर्ज पे कर पाएंगे।
तभी हम बारह परसेंट का कर्ज निपटा पाएंगे। बिल्कुल।
जब आपकी इकोनॉमी ही माइनस में है, साढ़े सात परसेंट के माइनस में है, दस लाख करोड़ का लॉस हो गया है, तो कौन सा बिजनेस हाउस, किस बिजनेस बिजनेस को मार्केट में बीस परसेंट के रिटर्न की उम्मीद हो सकती है? और इसलिए वो कर्ज लेने नहीं जा रहे हैं, क्योंकि फिर कर्ज लायबिलिटी हो जाता है।
उम्मीद
ये स्ट्रक्चरल चेंज भारतीय अर्थव्यवस्था में आ चुका है। सरकार और रिजर्व बैंक और बैंकर इसे इग्नोर कर रहे हैं क्योंकि वो ये वास्तविकता जमीन जमीन से समझ नहीं पा रहे हैं। इसलिए जैसे ही मंदी से बाहर निकलेंगे, सरकारों को इस संदर्भ में नीति में बदलाव करना पड़ेगा।
करना पड़ेगा, बिल्कुल। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, जहां हमने समझा कि RBI की इस क्रेडिट पॉलिसी का मतलब हमारे और आपके लिए क्या है। फिर जुड़ेंगे कल किसी नए मुद्दे के साथ, नए विषय के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया।